Hello guys and welcome back to my channel Literature Path. आज के इस वीडियो में हम एक पोएम करने वाले हैं जिसको लिखा है Robert Frost ने, Mending wall जिसका नाम है। मेंडिंग का मतलब होता है बनाना, बनावट, और वॉल का मतलब होता है दीवार। यहाँ पे दीवार बनाने की बात की जा रही है। अब किसके बीच में दीवार बनेगी वो हम इस वीडियो के आगे में देखेंगे। गाइस ये वीडियो का part2 है। पार्ट वन जिसने नहीं देखा है वो देख लें और लिंक मैं उसका नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी आप लोगों को। गाइस अगर आपको ऐसी वीडियोस अच्छी लगती है तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं वीडियो को पूरा देखने के बाद कि वीडियो कैसी लगी। चलिए अब हम हमारी वीडियो स्टार्ट करते हैं।
No one has been them made or heard them made. यहाँ पे दीवार की जो दरारें हैं उसके बारे में बात की जा रही है। किसी ने उसको बनते हुए देखा नहीं या सुना नहीं उसके बारे में। But at spring mending time we find them there. यानी जो स्प्रिंग का टाइम होता है, स्प्रिंग का टाइम, मेंडिंग टाइम यानी बनावट टाइम, स्प्रिंग में जो बनावट का टाइम होता है उस समय हमें वो वहाँ दिखी।
I let my neighbour know beyond the hill, यानी इस लाइन में नेबर की बात हो रही है जो शायद दीवार के पीछे रहता है। पोएट और नेबर के बीच की बात हो रही है। And on a day we meet to walk the line, यानी जो आसपास मैंने आपको बताया था जैसे रो हाउस होते हैं आमने सामने, वैसे पोएट और नेबर का घर है तो उसके बीच में जो है दीवार बना दी गई है। और वो फिर से दीवार कब बनती है, स्प्रिंग टाइम के दौरान बनती है। तो वो दीवार बनाने के लिए फिर से वो और पोएट और पोएट का नेबर जो है मिल जाते हैं और सीधा सीधा लाइन के साथ वॉक करते हैं। And set the wall between us once again, और एक बार फिर हमने हमारे बीच में दीवार खड़ी कर दी। इस लाइन से हम लोग ये देख सकते हैं कि पोएट को पोएट और उसके बीच में, उसके नेबर के बीच में जो दीवार है वो पसंद नहीं है। We keep the wall between us as we go. इस लाइन से हम ये समझ सकते हैं कि जहाँ पोएट ऐसा कहना चाह रहे हैं कि जहाँ तक पोएट और नेबर एक साथ चलते जा रहे थे वहाँ तक उन लोगों ने दीवार बनाई।
To each boulders that have fallen to each and some are loaves and some so nearly balls. To each यानी हर एक, बोल्डर्स यानी बोल्डर्स का मतलब होता है स्टोन का जो मास होता है वो ज़्यादा बड़ा हो या लार्ज रॉक, बहुत ज़्यादा बड़ा पत्थर, उसको हम बोल्डर बोलते हैं। जैसे बहुत बड़े बड़े पत्थर होते हैं उस टाइप को बोल्डर्स बोला जाता है। That have fallen to each and some are loaves and some so nearly balls. तो जो बड़े बड़े बोल्डर्स हैं वो नीचे गिर गए हैं और कुछ जो पत्थर है वो लोव्स टाइप के हैं और कुछ जो पत्थर हैं वो बॉल्स टाइप के हैं। दोस्तों यहाँ पे स्पेल का मतलब होता है मैजिकल पावर्स यानी जादुई ताकतें। यहाँ पे जो पोएट है वो कहना चाहता है we have to use a spell to make them balance, यानी जो पत्थर दीवार से गिर गए हैं, जो दीवार पोएट और पोएट के नेबर के बीच है, उसको वापस बनाने के लिए पोएट और पोएट के नेबर को कुछ जादुई पावर्स चाहिए होंगे। Stay where you are until your backs are turned, यानी जहां हम खड़े थे पहले हम वापस वहीं जा रहे हैं। We wear our fingers rough with handling them. Guys wear का मतलब होता है पहनना, लेकिन यहाँ पे वेयर का मतलब कुछ अलग है। फिंगर्स रफ हो जाती हैं। कैसे रफ हो जाती हैं फिंगर्स? जब पोएट और पोएट का नेबर जो दीवार के पत्थर है, बड़े बड़े जो लार्ज रॉक्स हैं, उनको रखने जाते हैं तो उनकी जो हाथ की फिंगर्स है, उंगलियां हैं, वो काफ़ी रफ हो जाती हैं। Oh just another kind of outdoor game. Poet को लग रहा है कि ये किसी गेम की तरह है, जैसे वो लोग गेम खेल रहे हैं या बास्केटबॉल गेम खेल रहे हैं या वॉलीबॉल की तरह है जिसमें बीच में एक नेट बंधी हुई है। नेट की जगह पे इस पोयम में दीवार बंधी हुई है और वो लोग दीवार के पत्थर जो है उठा उठा के आमने सामने से रख रहे हैं। One on a side it comes to little more, यानी एक के बाद एक वो पत्थर रखते जा रहे थे। There where it is we do not need the wall. Guys अब यहाँ पे पोयम में थोड़ा सा जो है चेंज आ जाता है। पोएट जो है अपने नेबर से कहता है कि हमें इस दीवार की ज़रूरत ही क्या है, इस तरह से, क्योंकि पोएट को ये दीवार कुछ सही नहीं लगती पोएट और उसके नेबर के बीच में। गाइस वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही हो, अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करिए और कमेंट करके बताइए आप लोगों को वीडियो कैसी लगी। नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी आ रही है, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।